इस दुनिया में इंसान ही सिर्फ रौबदार नहीं होते हैं कुछ गाड़ियां भी रौबदार होती हैं उसमें से एक मानी जानीवी गाड़ी है जिसको बोलते हैं Scorpio तो गाइस यह जो classic variant है इसके अंदर कुछ ही changes है जो की visually दिखेंगे आपको जैसे की यह logo change हो गया है पहला तो यह bow का logo आ गया है थोड़ा सा sophisticated लगता है बजाए वह ही महेंद्रा का logo लगता है अपर ग्रिल जो है यह भी change हो गई है थीक है थोड़ी सी इसके क्रिस्पने saw डाल दिया अभी जो headlights है यह first impression में देखने से ऐसी लगती है जैसे की version 2 वाली है लगा बट यह जो है अंदर से थोड़ा से इनको और क्रिस्प और clear कर दिया गया अंदर से अगर यह projector देखो और यह वला lens देखो गए तो आपको लगेगा कि हाँ हलके हलके से इसके अंदर डिफरेंसिस हैं फिर एक और चीज इसके अंदर एड हो गई है जो कि क्लासिक वाला variant है पराने वाली Scorpio से वह है यह यह Fog Lamp और यहां पर यह आप लाइट देख रहे हैं यह चीजे इसके अंदर एड हो गई है थोड़ी सी प्रीमियम नैस दे रही है और अच्छी भी लग रही है और कमपनी की चीज है न तो इसमें LED लगी है बड़ी बड़ी यह काम गड़ेंगी रात को तो DRL as a Fog Lamp यह लाइट देगा ठीक है उसके बाद थोड़ा सा इस तरफ चलते हैं तो एक फेवरेट चीज जो मुझे लगती है इस गाड़ी के इंदर वो यह है यहां से देखो तो यह हुड का जो डिजाइन है एक्चुली जो लोग इसके दिवाने वो इसलिए है क्योंकि हुड जो इसका मस्कुलर है और यह गाड़ी लगती है ताकतवर एक पहलवान टाइपस इसकी खुबसूरती को और बढ़ा देता है यह हुड स्कूप यह हुड स्कूप अब फ चैंज है वह इसका ये आप देखना है स्टार्टिंग में जो बंपर है इसकी यह वली नीचे का पार्ट ये इस सिल्वर में हो गया है वैसे हमारे पास अभी वाइट क्रीमिश कलर रहे हैं इसका ब्लैक कलर बहुत आउट्स्टेंडिंग है तो वाइट कलर होता है नेताओ यह इंजन वाइस तो देखो ऐसी है, इसके निदर जो है 2.2 लिटर का M-Hawk इंजन है, एक चीज अची लगी इनोंने यह देदी है, पावर लिफ्ट देदी है अपने इंजन के साथ में और इंजन बनाया है, क्या तो ब्यूटिफुली डिजाइन किया है, अच्छा लग रहा यह चीजे लगाने से अच्छा लग रहा एंजन और टर्बो चार्ज इंजन है, बेसिकली डीजल इंजन है जो की 2.2 लिटर का M-Hawk इंजन इसको बोलती है, महिंद्रा, 130 बहप का पावर प्रड्यूस कर देता है और 300 Nm of torque जंडेट करता है इस पावर से, खीच ने खाचने तो कितने अच्छा से कलर कोडिंग वगारा इसके अंदर हुई है, साधी वायर सालग लग कलर की है, तर्बो यह लगा होगा पता चल रहा है और यह हीट सिंग बगारा यह सब चीजें तो वैल बिल्ट इंजन बे है, no doubt, और सबसे चीज है कि यह पावर है, मनलब इलेक्ट आरे है, जा कि अदेर है एधर लोगों के लिए लिए है, तो इसका इंटीर है, यहां से सौफ्ट है, बाकि यह छीजे भी हाडं लेकिन एक चीज और इसके अंदर प्यारी है, वह है यह इसमेंना एक टेक्स्टटर है, है तो यह हाडड, लेकिन टेक्स्टर है, यहां पर प यह चोटी सी स्लीव है जिसमें की चोटा मोड़ा समान आप डाल के रख सकते हो और यह एक अंबार्टमेंट है जिसके अंदर कुछ भी फोन वाले वगरा रख सकते हो जैसे कि मैंने बताया कि यह टॉप वीरिंट है लेकिन इसमें इंडिकेटर यहां नहीं है चलता था लोगभाग राइड लेयट लेज लेकर कटमाले थी एकसे इसके वरे से लौग कोई सी भी गाड़ी आईगी निव लाँच होगी तो उसमें चाहिए टाओ रिंट हो उसके इंडर यहां ही जो देंगे जो कि बेस वीरिंट के अंदर आते थे अब बेस और टॉप के से पतानी चलेगा लोगों को अब इसकी में चीज वो है यह ड्राइवर सीट राइवर सीट कुछ इस टाइप की है यह जो इसका डोर है उसके इंदर देखिए कंट्रोल्स जो है नॉर्मल ही है अभी है कितने का वह भी बता हुआ तो कुछ इस टाइप से का स्टेरिंग वील है और क्रूज उप कर दे कर सकते हो यहां पर सर्स दें सकते हो अब टैली फोन के म्यूजिक के यहां पर गंट्रोल्स आगे की तरह अगर देख लेना तो यह जो चीज रहा था इसप्रींग में अब गया टाइवर सिंग मोड दू बड़ यह जो चीज तो यह तो इंटीर है ना यह हाड है यह भी हाड है सब कुछ हाड है बट एक टेक्स्टर है इसके अंदर देखो यह है इसके इसे काफी अच्छे से लग रहे हैं प्रॉमिनेंट और वहां पे स्कॉल को लिखा वह वह बहुत कूल चीज लग रही है मैं इसको होलता हूं गलब यह वाला फील है इसका वाइबरिशन हलकी सी है जो कि एक डीजल इंजन की पहचान है साउंड है उसके इंदर वह वाला थंप है सीडियसली स्कॉर पर वाली जान है इसके इंदर मजा आ गया देखके मुझे इसके और वीम कंट्रोल करने के लिए यहां पर फीचर है बाकी यहां पर आपको फीचर मिलेंगे अब एक और जो चीज मुझे बहुत जारे प्यारी लगी वह यह है इसका इंफोटेमेंट सिस्टम तो इंफोटेमेंट इस वक्त यह 9 इंची की एंडॉइड स्क्रीन लगा दिया है तो कुछ इस ताइप से मैं इसको होम दबाऊंगा तो यहां पर यहां पर हलका सा देख रहे हैं चोटा मुटा सा चींज यह सारी चीज आपको एक्स्टा ओडनरी मिलें इसके इंदर यहां पर देखें कितना है यह चीज भी है यह ठीक है इस यह वाइलेस चार्जिंग का काम कर सकती है वैसे अगर इसको चेक किया जाए तो अपने यह रुत्बा है आटो विंडो वगरा इतने बड़े बड़े मिरर्स और जो इसकी शान है जो इसकी पहचान है वह सीरेसली यह स्कॉर्पियो जो इसका लुक है वाइट के अंदर और जो इसकी यह ऐशुविश फील है फील क्या यह रहे तो प्रॉपर एक तरीके का बोल सकते हैं कि एक ऐसा ऐसी हुई है जो कि माना जाना है इंडियन रोडस के सबसे महें बहुत ही जी जिगाड़ी एक निगा लेकिन हाँ कुछ पॉइंट्स है जो कि मैं बताने वाला हूँ तो देखो फील कितना बड़ा इस गाड़ी कितनी बड़ी हुज लगती है और आ आउट्सेंडिंग लगती है बहुत ही खुबसूरत और मजा आजाता है इस गाड़ी को देखने में या फिर चलाने में तो यह एक छोटा सा ही एक्सपीरियेंस है वैसे इस कार का किसी दिन चलेंगे हम इसकी टेस्ट राइट पे लेकिन मैं कुछ बता दूं जो की चीज़ तो और ज़्यादा मजा आजा है बाकी इसमें जो रेर सीट है वह देगे है क्या बाद है भई सेवन सीटर का रही है इतनी बड़ी रेर सीट उसमें अगर मैं उस तरफ से जाके दिखा दो तो इसमें साथ लोग इजी ली बैठ सकते कोई मनाई नहीं है इसमें बैठने में यहाम जाना सब में एक अर्याय जा जूसा ऐसा क्यों क्योंकि ये एक सोफा शीटे है थो तोले पाससे घिका और यह सोफा सीट है रिक्टि नी ए क्पर बलू नहीं सपे बलकुल एक साथ Award आप एक बंदा बैटो, दो बंदे बैटो, तीन बंदे बैटो, चार भी बंदे बैट सकते हैं इसमें फिर यहां पर आजाते हैं तो यहां पर armrest है कब होल्डर बगारा चीजें जो इन्होंने देने की कोशिश की नहीं या पर पता नहीं क्या सीन है बट आमरेस्ट है यहां पर चोटी सी स्टोरेज यहां पर लेगन हां यह है कि बॉटल होल्डर के लिए आपके डोर्स के नदर दो चीजें दे रखी हैं मोवाइल होल्ड कर एक चोटे से होल्डर से और रेर वाला जो नीचे वाला जो है उसमें आप बॉटल या फिर ग्लास होल्ड कर सकते हो अब चलते हैं इसकी बूट ओपन करने के लिए तो वैसे मैं बता हूं काफी रूमी और काफी बड़ी सी गाड़ी है पीछे से गाड़ी का जो लुक है व अच्छा फील है जो डोर खुलता है इसमें यहां देगे ज्यादा कुछ फिनिशिंग वैसे है नी लेकिन यह सॉफ्ट है यहां पर यह स्पीकर्स है ठीक है और एक यहां पर यह सपोर्ट दे रखी है खोलने के लिए अगर किसी का हाथ ऐसे लग जाए यहां तो अगर पीछे तो मैं अगर बैठता हूं इसमे तो मैं ऐसे बैठके जा सकता हूं पीछे फैमिल के साथ यहां पर सारे लोगे है बट यह है कि आप अपने सामने कोई अपनी हीट का बनना मत बीठा हो क्योंकि आपको पैर खोलने के लिए शमान रखने के लिए जगाँ चेह और यह इहब गड़के नहीं फा ethical फाल के सित्वे नियुग बंडा तो यहाँ तो इसुम अपर सब्या हो सकती है आधी यह लो यहरू आधी इतना बड़ा हमेरे बाश मेरे बास अराम से में बैठा में बंड दे खाई हो यह और मेरे दोसे कि ढह Все बहुत बंड ऑइह। यहां पर कोई बच्चा भी बैठ सकता है मेरा यहां पर मैं कोई खा भी सकता हूं यहां पर मैं जैसे अगर मैं यहां बैठा हूं और सामने मेरे बीच है यह फे कोई अच्छा नजारा है और मैं अच्छा अच्छा नजारा है और मैं बैठ सकता हूं एक और चीज है कि यहां मे enfin एककिर टाहून तो रहे हैं लुटी करा यह ह् OF एकमा रहोफिंद कर दो यह उस्तिय ना कि युटिलीटी पर पर स्क्राइन तही है डागडी है यह हैं 1000 भी, छैवा रा मैं फड्रीन व याकило आसे हैं नोडाउट मज़ा आगया देखके गाड़ी वैसी स्कॉर्पियो जैसे की थी हमारी स्कॉर्पियो वापिस आगई तो अगर यह गाड़ी के लिए आपको कोई इंकवारी करनी हो तो मैं डीम महेंद्रा का नंबर दिदुआ नीचे कॉल कर सकते हो पूछ सकते हो भाई कितने की Bye-bye